यूपी विधान सभा के बजट सत्र का आज चटा दिन है और इस बजट पर चटा दिन है और इस बजट पर चटा होगी आपको जानकारी दे दे कि यूपी के इतिहास का ये सबसे बड़ा बजट बताया जा रहा है और इसमें 24,000 की नई पर योजनाएं रखी गई है जिसमें यूवावर का खास खयाल रखा गया है महिलाओं का किसानों का सभी का खासा खयाल रखा गया है और आज इस बजट सत्र पर चर्चा की जाएगी यूपी सरकार के बजट पर चर्चा की जाएगी जिसे 5 फरवरी को वित्तमंत्री सुरेश कन्ना ने सदन में पेश किया और आज इस बजट पर चर्चा की जाएगी सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष अपनी अपनी बात रखेंगे और उनके प्र योजनाए रखी गई है और इसे के साथ ही आपको जानकारी देदे कि राजस्व घाटा को भी बड़े ही संतुलित तरीके से रखा गया है और हमारे साथ हमारे समवादाता इसकंदेता मिश्वा हमारे साथ लाइव जुड़ चुकी है सकंदेता आज बजट सत्र का छटा दिन है और आज बजट पर चर्चा की जाएगी जो सबसे बड़ा बजट रहा है अभी तक का सबसे बड़ा बजट है 24,000 करोड की तमाम परियोजनाए है युवाओं के लिहां से काफी कुछ चीज़ें खास रही है इस बजट में और आपको बता दे से आज कल की अगर बात की जाए उनके सवालों के जवाब थे विपक्ष के जवाब थे वो जवाब युग आदिनात ने दिया और आज भी जो है विदानस्वा सब्सक्राइब की शुरुआत जो है सुबह 11 बजट से हो जाएगी इसमें चर्चा जो है बजट पर होने वाली है आज पूरा ही दिन और 11 बज सरकार को बजट में फाइदा हो रहा है किया कुछ नुकसान रहे हैं और क्योंकि कल कई मुद्दे जो है वो सदर में उठाए गए थे विपक्ष की तरफ से आज योगिया तनाद्व है किस किस तरीके से उनका जवाब देंगे यह देखने वाली बात होगे क्योंकि च्छट सदन की कारिवाई होगी जिसमें आदे दिन के बाद सरकारी रूप से सदन की कारिवाई की जाएगी तो आज का दिन खास सारे ग्यारा बज़े से इसकी शुरुआत हो जाएगी जी बिल्कुल इसकांदे था क्योंकि हमने देखा था कि बज़ट सतर का जब पहला दिन था तो किस प्रकार से सपा के जुनीता हैं विधायक है कारे करता है वो तमाम मुद्धों पर सरकार को घेरते हुए नजर आये थे और जब बज़ट पास कर दिया गया तो इसके बाद अकले श्यादों ने प्रेस कॉंफरेंस करकर भी बज़ट पर कई प्रकार के सवाल उठाए थे ऐसे में आज का जो दिन है क्या आज का दिन भी हंगामेदार रहने वाला है ऐसे आसार लग रहे हैं कि देखिए बिल्कुल आपको उत्तरप्रदेश में मुख्य विपक्षी पार्टी के तौर पर है तो लगातार जब से सदन की शिरुवात हुई है विदासबास की वह लगातार कुछ ना कुछ हंगामा करते हुए नजर आ रहे हैं जिस तरीके जिसे उनके जो पहले दिन उ जो सरकार को घिरने का प्रयास करते हैं कल की बात की जाए तो कल कई मुद्धे जो है विदानसभा जो अभी भाश्र था उसमें से पढ़के अखले शादा उन्हें उठाई जिसमें उन्होंने चुटा पशूवा का जिक्र किया था कि सानों की बात की थी इसके लावा लगा यसरे को घेरते हुए नजर आये एक दूसरे परतंज कसते हुए नजर आये और व्यसी ही आज का दिन क्यूंकि तमाम विपख्ष लगातार उठारा है जो और सवाब दे हुए नजर आ रही है सदन में कल का दिन भी हंगामेदार रहा है और आज भी आसार है कि सदन जो है वो हंगामेदार रहे 11 बजे से बजट चर्चा की शुरुवात हो जाएगी और उसके बाद में आदे दिन के बाद असरकारी दिवस की रूप में सत्र की कारवाई होगी बिल्कुल इसका निता देखे क्योंकि इस बार का बजट यूपे के इतिहास का सबसे बड़ा बजट है इसमें युवाओ का मैलाओ का किसानों का हर वर का पूर ध्यान रखा गया है ऐसे में क्या लगता है कि आज विपक्ष की ओर से किस प्रकार के सवाल उठाए जा सकते हैं इस बजट को लेकर देखी। अगर रख worship की बात कीजायए तो कल जब अभिभाषद के शुरुवात होई तो उसुलश इादों रर्मने जो है अपने आभिभाषद के शुरूआत की तिनोंने बताया क्योंकि जब अभीबाशर के लास परने पर लिखा हुआ था कि यह उत्तर प्रदेश जो है वो किन किन चीजों में नंबर वन है तो अखलेश यादों ने जो है उसका पूरा उल्टा कर दिया उन्होंने बता दिया कि उन्होंने जो जो सरकार की नाकामिया रही है जिन जे इन चुटा पस्तों की जो समस्या है उसमें नंबर वन रही है और उसी को देखते हुए जो है इस वर बजट में खेट सुरक्षा का जो प्रोसीजर वो लेके आया गिया है तो इस तरीके से अखलेश यादा हुआ घेरते हुए नजर आई इसके लवा महिलाओं की बात की जाए तो इस तरीके से उन्होंने अपने अभिवाशन को पढ़ते हुए अपने संबोधन की शुरुआत की ती जिसमें उन्होंने शुरू से लेकर और अंत तक जो है तमाम मुद्दों पर उनको घिरते हुए नजर आए इसके अलावा जब सीम यूगिया जितिनात ने भी अपन सेंसस का मुद्दा लगातार उठा रही है अगर समाजवादी पार्टी की बात की जाए तो वह पीडिये का को मुद्दा बनाकर जो है एक बार लोगसभा चुनाओं दोहजार चौबिस मोतर रही है और उनके हको लेकर उन्होंने बात की उन्होंने का कि पिछड़ों के लि सत्र का जो छटा दिन है आज भी काफी जादा हंगामेदार रहने वाला है विपक्ष की ओर से तमाम सवार उठाए जाएंगे और उसी आकरामक अंदाज में सत्ता पक्ष की ओर से उसका जवाब भी दिया जाएगा आप मारे साथ बने रही है आपके पास लोटते हैं